राधे राधे, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सावन का महीना सुहागिन महिलाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। सावन शुरू होते ही चारों तरफ हरा भरा बहुत ही सुंदर नज़ारा दिखाई देता है। इतना ही नहीं, इस महीने में सुहागिन महिलाएं भी हरे रंग की चूड़ियाँ, कपड़े, गहने आदि पहनती हैं और अपने सुहाग के लिए भगवान भोलेनाथ से अखंड सौभाग्य का वरदान मांगती हैं, जिससे जन्म जन्मांतर तक वह सौभाग्यवती बनी रहे। अखंड सौभाग्य का अर्थ होता है जीवन से सारी बुराइयां और दुर्भाग्य का अंत होना और पति की लंबी आयु आदि। आप अपने जीवन में अखंड सौभाग्य चाहती हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि सावन के महीने में शादीशुदा महिलाओं को किन नियमों का पालन करना चाहिए जिससे उनके जीवन में अखंड सौभाग्य बना रहेगा। ऐसे में 11 काम बताऊंगी। तो सबसे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, जो हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर भी करिएगा। तो चलिए जानते हैं वो कौन से कार्य हैं जिसे विवाहित महिलाएं करके भोलेनाथ को प्रसन्न कर अखंड सौभाग्य का वरदान प्राप्त कर सकती हैं। पहला काम है, सभी विवाहित महिलाओं को सावन के महीने में सुबह स्नान कर भगवान भोलेनाथ की आराधना करनी चाहिए। हो सके तो सावन के प्रत्येक सोमवार को व्रत रखें और व्रत वाले दिन शाम स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र पहनकर भोलेनाथ की पूजा करें। उन्हें पंचामृत से अभिषेक कराएं, जल बेलपत्र भांग धतूर चढ़ाएं, शिव चालीसा का पाठ करें। दूसरा काम है, सावन के महीने में विवाहित महिलाओं को हरी चूड़ियाँ पहननी चाहिए। हरी चूड़ियाँ पहनने वाली महिलाओं से भोलेनाथ अत्यंत प्रसन्न होते हैं। साथ ही मंगलसूत्र भी अवश्य पहननी चाहिए। हरी चूड़ियाँ और मंगलसूत्र सुहाग का प्रतीक है। ध्यान रहे, मंगलसूत्र कहीं से भी टूटा न हो, अपनी मांग भी भरी होनी चाहिए। तीसरा काम है, ऐसे तो कभी भी विवाहित महिलाओं को काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए, लेकिन आजकल के युग में यह संभव नहीं है। तो हो सके तो कम से कम सावन के महीने में काले वस्त्र धारण न करें। चौथा काम है, सभी विवाहित महिलाओं को अपने मांग में सिंदूर जरूर लगाना चाहिए, क्योंकि जब भगवान भोलेनाथ की दृष्टि आप पे पड़ती है तो वो आपको अखंड सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद देंगे। पांचवा काम है, सावन के महीने में सुहागिन महिलाओं के पैरों में बिछुआ पायल अवश्य होना चाहिए।
महिलाएं सावन के महीने में छन छन करने वाली पायल पहनती हैं, उसके घर में माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ का साक्षात आगमन होता है। छठवां काम है, सावन के महीने में सौभाग्यवती महिलाओं को सुहाग की चीज़ों का दान करना चाहिए। दान आप किसी मंदिर या किसी गरीब विवाहित महिला को कर सकते हैं। ऐसे करने से माता पार्वती और महादेव का महा आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। सातवां कार्य है, सावन के महीने में ना तो क्रोध करे ना वाद विवाद करे। वाद विवाद से बचे रहें। गुस्सा आने पर ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से आपके घर में क्लेश नहीं होगा और Bhagwan Shiv आपसे प्रसन्न रहेंगे। आठवां कार्य है, विवाहित महिला को सावन के महीने में अपने हाथों पर मेहंदी जरूर लगानी चाहिए। ये सुहाग की निशानी होती है। नौवां कार्य है, सावन के महीने में हो सके तो सोलह श्रृंगार अवश्य करें। इसके साथ ही श्रृंगार की सभी वस्तुएं माता पार्वती को भी अर्पित करें। इससे माता पार्वती प्रसन्न होंगी और आपको अखंड सौभाग्यवती होने का वरदान देंगी। दसवां कार्य है, सावन के महीने में हर दिन शाम को भी शिव जी की आरती करें। इससे भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं, आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। ग्यारहवां और अंतिम कार्य है, सुहागिन महिलाओं को Bhagwan Shiv से प्रार्थना करनी चाहिए कि हमारा सुहाग अमर रहे और जन्म जन्मांतर तक हमें सुख और सौभाग्य की प्राप्ति निरंतर होती रहे। इस प्रकार हर सुहागिन महिलाओं को इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, आशा है कि आप सभी को हमारी जानकारी पसंद आई है। पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।